Hello guys, welcome back my YouTube channel. आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ की हिंदी की worksheet नंबर थ्री। हम ज़रा सी असफलता मिलती है और हम घबरा जाते हैं, जबकि जीवन में हमेशा चुनौतियाँ मिलती रहती हैं। पल प्रतिपल किसी भी व्यक्ति का जीवन संघर्ष में होता है। जो संघर्ष से निकल कर आता है वह एक सुखद परिणाम पाता है। उसे हमेशा अपने कार्य करते समय लगता है कि वह अवश्य सफल होगा। अगर ऐसा नहीं होता तो दशरथ मांझी जैसे व्यक्ति पहाड़ का सीना नहीं चीर पाते। उनकी पत्नी का देहांत सिर्फ इसलिए हो गया कि वह इतने लंबे चौड़े रास्ते को पत्नी, अपनी पत्नी को इलाज के लिए अस्पताल नहीं ले जा पाए। उन्होंने प्राकृतिक तक को चुनौती दे दी और पहाड़ का सीना चीर कर रास्ता बना दिया। जब तक व्यक्ति खुद पर विश्वास नहीं करेगा तब तक वह व्यक्ति सकारात्मक नहीं दे सकता, सकारात्मक सकारात्मक परिणाम नहीं दे सकता। जिस दिन हम कांटों के बीच चलना सीख जाएँगे उस दिन हमें यह एहसास होने लगेगा कि ज़िंदगी का असली रास्ता तो यही है। जब तक हमारी ज़िंदगी में चुनौती नहीं होगी और उस चुनौती को हम स्वीकार नहीं करेंगे, जब तक हम हारने जीतने की हम हम हारने जीतने गिरने की बात अपने जीवन में नहीं होने देंगे, तब तक हम जीतने उठने के भाव अपने अंदर नहीं ला पाएँगे। पहाड़ का सीना चीर कर रास्ता किसने बनाया? दशरथ मांझी। ए। सकारात्मक परिणाम देने के लिए व्यक्ति को क्या रखना होगा, क्या करना होगा? खुद पर विश्वास। सी। एक दशरथ मांझी की पत्नी का देहांत किस कारण हो गया? रास्ता ना होने से। ए। फोर्थ का है, हम किससे घबरा जाते हैं? असफलता से। सी। फिफ्थ का है, असफल शब्द का विलोम शब्द होगा सफल। ए। सिक्स्थ का है, प्रतिपल शब्द में उपसर्ग और मूल शब्द अलग अलग होगा। ए। प्रति प्लस पल, प्रति कोमा पल। मृत्यु शब्द का अर्थ इनमें से होगा देहांत। सी। एट्थ का है, पहाड़ शब्द का समान।